नमस्कार फ्रेंड्स, EPS 95 pension वृद्धि के लिए आमरण अनशन कर सामूहिक बलिदान की चेतावनी। जी हाँ फ्रेंड्स, EPS 95 pension वृद्धि के लिए आमरण अनशन कर सामूहिक बलिदान की चेतावनी। कोरोना में जान गंवाने वाले रेलवे कर्मचारियों को डब्ल्यू डीएलडी ने श्रद्धांजलि दी। epfo ने अपनी सेवाओं में किए पांच नए बदलाव। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको बता दें कि जैसा कि आप सभी EPS 95 pension धारकों को अवगत होगा कि राष्ट्रीय संघर्ष समिति एनएसी के पेंशनर्स बचाओ अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत अब राष्ट्रीय संघर्ष समिति एनएसी और इनसे जुड़े pension धारकों ने साफ तौर पर लिखित चेतावनी दे दी है, यदि EPS 95 pension में वृद्धि नहीं की जाती है तो हमारे सदस्यों की प्रतिदिन मौतें देखना तड़प तड़प कर मरने से अच्छा है कि सभी पेंशनर्स आमरण अनशन कर सामूहिक बलिदान कर दें। जी हाँ फ्रेंड्स, EPS 95 pension latest news के अनुसार देश के सभी सांसदों, विधायकों, वित्त मंत्री, प्रधानमंत्री और प्रधान श्रम मंत्री के नाम राष्ट्रीय संघर्ष समिति एनएसी ने सभी pension धारकों की मांगों को ध्यान में रखते हुए EPS 95 पेंशनर्स बचाओ अभियान के तहत एक पत्र लिखा है, जिसमें निम्न बातों को उल्लेख किया गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, EPS 95 pension latest news, EPS pension के लिए आमरण अनशन कर सामूहिक बलिदान की चेतावनी, संबंधित मंत्रियों को लिखा पत्र। जी हाँ फ्रेंड्स, जिसमें विषय क्या गलती है हमारी, EPS 95 पेंशनर्स के साथ ये छल तो नहीं। वृद्ध EPS 95 पेंशनर्स को सम्मानपूर्वक जीवन जीने के लिए न्याय प्रदान करने हेतु निवेदन। माननीय महोदय, सविनय सादर हैं कि देश के 67 लाख औद्योगिक, सार्वजनिक, सहकार, निजी क्षेत्रों से रिटायर्ड कर्मचारी यानी EPS 95 पेंशनर्स, जिन्होंने अपनी सेवा काल में देश के नवनिर्माण में अपना खून पसीना बहाकर देश को समृद्ध बनाया, आज वही पेंशनर्स अत्यंत कम pension मिलने के कारण अत्यंत दयनीय व मरणासन अवस्था में जीवन जी रहे हैं। साथ ही परिवार व समाज में अपना सम्मान खोते जा रहे हैं। इन पीड़ित पेंशनर्स में हमारे अपने लोकसभा संसदीय क्षेत्र पेंशनर्स को भी समावेश किया गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको बता दें कर्मचारी pension योजना EPS 95 16 नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे से लागू की गई। एम्प्लॉय फैमिली pension स्कीम उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद बंद करके उसके सभी असेस्ट एवं लायबिलिटीज EPS 95 योजना में सम्मिलित किए गए। किसी भी प्रकार की अन्य योजना pension योजना का पर्याप्त न देते हुए सभी सदस्यों को इस नई योजना EPS 95 योजना में सम्मिलित करने के लिए मजबूर किया गया। जी हाँ फ्रेंड्स, उसी वक्त 1971 के पूर्व कर्मचारियों को इसमें शामिल नहीं किया, वह उन्हें इनकी इच्छा पर निर्भर रखा। इस पुरानी योजना में कर्मचारी का काटा गया पैसा, जिसका आज का मूल्य लाखों में है, ये EPS 95 योजना में जमा हो गया। जी हाँ फ्रेंड्स, इसके बाद कर्मचारियों ने उनकी पूरी सेवा के दौरान सरकारी नियम अनुसार 417, 541, 1250 प्रति माह pension फंड में जमा करवाई, जिसका प्रति पेंशनर आज का मूल्य लगभग 15 लाख है। वह इन वृद्ध पेंशनर्स को pension दी जाती है, वह मात्र 300 से लेकर 3000 रुपये तक। ये राशि इतनी कम है कि इससे पति पत्नी का जीवन यापन तो दूर, इस वृद्धावस्था में इस राशि से औषधि उपचार का खर्च भी पूरा नहीं होता। इस EPS 95 योजना अंतर्गत जो ये अल्प pension राशि तय की जाती है वह pension आजीवन कायम रहती है। पूंजी की वापसी का प्रावधान भी सन 2008 से एक तरफा ही समाप्त कर दिया गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, दिनांक सात एक दो उन्नीस सौ चिन्नू के लगभग सभी समाचार पत्रों में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन epfo ने आधिकारिक तौर पर विज्ञापन देकर प्रचारित व प्रसारित किया है कि यह EPS 95 योजना सरकारी pension योजना से 10% से भी अधिक लाभदायी रहेगी। नई pension योजना के अंतर्गत सेवानिवृत्त पर pension संबंधी सरकारी लाभ कर्मचारियों को प्राप्त होने वाले लाभों से अधिक हैं और सरकारी कर्मचारी अपनी pension पर महंगाई भत्ता वृद्धि प्राप्त करते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, नई pension योजना के अंतर्गत इसका मूल्यांकन तीन वर्ष अथवा इससे पूर्व किए जाने का प्रावधान है। सरकार इस मूल्यांकन को वार्षिक रूप से किए जाने पर सहमत हो गई है। इस योजना में पूंजी की वापसी का भी प्रावधान है इत्यादि। जी हाँ फ्रेंड्स, इन्हीं सब विज्ञापनों से प्रभावित होकर उस समय कर्मचारियों का इस योजना की सदस्यता की जबरदस्ती लागू करने का विरोध होता कम होता गया, क्योंकि यह सिर्फ भविष्य निर्वाह निधि जमा करने वालों के लिए बहुत लुभावना प्रस्ताव उस वक्त केंद्र सरकार ने दिया था। जी हाँ फ्रेंड्स, लेकिन इसके बाद सन 2008 में पूंजी की वापसी आरओसी व कम्यूटेशन और 2014 में वास्तविक वेतन पर उच्च pension का प्रावधान भी एक तरफा व इस योजना से समाप्त कर दिया गया। जी हाँ फ्रेंड्स, सन 2014 में माननीय प्रधानमंत्री महोदय ने कम से कम pension राशि 1000 करने की घोषणा की तो लेकिन इसके साथ ही सन 2014 में ही योजना के नियमों में बदलाव कर pension राशि की गणना जो पिछले 12 महीनों के औसत वेतन पर निर्धारित की जाती थी उसे 60 महीने कर दिया गया, जिससे pension की राशि भी कम हो गई। जी हाँ फ्रेंड्स, हमारे संगठन एनएसी ने पीड़ित EPS 95 पेंशनर्स की आवाज़ को सरकार तक पहुंचाकर हम पेंशनर्स की उचित मांगों को मंजूर करवाने हेतु देश भर में पिछले पाँच वर्षों में तहसील स्तर से लेकर राष्ट्रीय स्तर दिल्ली तक विविध प्रकार के कई आंदोलन किए। जी हाँ फ्रेंड्स, माननीय श्रम मंत्री जी के साथ एनएसी के प्रतिनिधियों की मान बैठकें हुई। वे श्रम मंत्री महोदय ने हमारी बातें ध्यान से सुनी। अधीनस्थ कर्मचारियों ने कई बैठकें भी करवाई, आश्वासन भी दिए, लेकिन मुख्य मांगों के संदर्भ में निर्णय नहीं लिए गए। जी हाँ फ्रेंड्स, श्रम मंत्री जी सलाह पर व सभ्यता पर विश्वास रखकर देश के सभी आंदोलन वापस ले लिए गए। सिर्फ एनएसी के मुख्यालय बुल्ढाना महाराष्ट्र में दिनांक चौबीस बारह दो हज़ार अठारह से कार्मिक अनशन अखंडित शुरू है। ये आंदोलन पिछले 908 दिन से जारी है। जी हाँ फ्रेंड्स, सौभाग्य से दिनांक चार तीन दो हज़ार बीस को माननीय श्रीमती हेमा मालिनी जी की अगुवाई में देश के माननीय प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र जी मोदी के साथ एनएसी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कमांडर अशोक रावत व एनएसी प्रतिनिधिमंडल की बैठक संपन्न हुई। माननीय प्रधानमंत्री जी ने संगठन के प्रतिनिधियों की समस्याएं बड़ी ध्यान से सुनने के बाद संबंधित मंत्री महोदय को आदेश भी दिए, लेकिन अभी तक न्याय नहीं मिला है। जी हाँ फ्रेंड्स, माननीय प्रधानमंत्री जी ने ध्यान आकर्षण के लिए epfo के अनुसार व्यवहार के विरोध में दिनांक छः चार दो हज़ार इक्कीस से पंद्रह चार इक्कीस तक देश के सभी eps 95 पेंशनर्स द्वारा विरोध दिवस आयोजित किया गया, जिसके अंतर्गत देश के सभी epfo कार्यालयों में माननीय प्रधानमंत्री जी, माननीय अध्यक्ष सीबीटी के नाम से ज्ञापन दिए गए हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, दिनांक एक जून 2021 को देश के सभी पेंशनर्स ने एक दिन का देशव्यापी उपवास रखकर माननीय प्रधानमंत्री जी को उनके द्वारा दिए गए वचन वचन पूर्ति स्मरण हेतु फिर से प्रयत्न किया। वह अब पेंशनर्स की मांगों को शीघ्र मंजूर कराने हेतु eps 95 पेंशनर्स की गंभीर समस्याओं, पेंशनर्स में रोष व्यापक व बढ़ती हुई मृत्यु दर को देखते हुए माननीय प्रधानमंत्री जी सरकार तथा पेंशन धारकों की करुणा भरी पुकार को पहुंचाकर लोग मांगों को मंजूर करवाने हेतु eps 95 पेंशनर्स बचाओ राष्ट्रीयव्यापी अभियान शुरू किया है। जी हाँ फ्रेंड्स, माननीय महोदय सम्मानपूर्वक pension वृद्धि हेतु 2008-9 में एक्सपर्ट कमेटी, 2013 में माननीय भगत सिंह जी कोश्यारी कमेटी की अध्यक्षता में, फिर 2018 में हाई एम्पावर्ड मॉनिटरिंग कमेटी और फिर लेबर पर संसदीय समिति आदि की समितियां बैठाई गई। जी हाँ फ्रेंड्स, minimum pension विषय में कहा जाता है कि सेल्फ फंडेड स्कीम है, लेकिन ये सत्य है कि सरकार का अंशदान 1971 की पुरानी स्कीम में 1.16 परसेंट था, लेकिन आज भी 1.16 ही है और कोश्यारी समिति ने इसे बढ़ाकर 8.33 परसेंट करने की सिफारिश की थी। जी हाँ फ्रेंड्स, epfo की ओर से कहा जा रहा है कि pension वृद्धि बिना बजट की सपोर्ट के संभव नहीं है। जी हाँ फ्रेंड्स, वास्तविक वेतन पर उच्च pension के संबंध में सादर है कि epf स्कीम में प्रावधान होने के बाद भी उच्च pension नहीं दी जाती थी। मजबूरी में पेंशनर्स न्यायालयों में जाते रहे, जीतते रहे, वे epfo की ओर से विरोध श्रृंखला जाती रही और अंत में दिनांक चार दस दो हज़ार सोलह को सर्वोच्च न्यायालय ने eps 95 पेंशनर्स के पक्ष में आदेश दिया। इसी आदेश के अनुसार सभी शासकीय औपचारिकताओं पूर्ति और कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने दिनांक तेईस तीन दो हज़ार सत्रह को परिपत्र भी जारी कर दिया। जी हाँ फ्रेंड, जिसकी घोषणा श्रम मंत्री जी के द्वारा लोकतंत्र के सबसे बड़े न्यायालय यानी संसद में की गई। लेकिन इसके बाद में epfo ने दिनांक इकतीस मई 2017 को एक एंट्रीम एडवाइजरी जारी कर उस pension पत्र पर रोक लग दी और अब तो epfo ने स्वयं के पत्र दिनांक तेईस तीन दो हज़ार सत्रह के परिपत्र को अबेंस में रख दिया है। जी हाँ फ्रेंड्स, medical सुविधा के विषय में श्रम मंत्री जी ने संसद में समय समय पर संसद सदस्यों को पत्र लिखकर अवगत कराया कि योजना विचाराधीन है। जी हाँ फ्रेंड्स, कार्य चल रहा है, लेकिन epfo दलील दे रहा है कि इस स्कीम में medical सुविधा का कोई प्रावधान नहीं है। इन सब तथ्यों से लगता है कि कहीं यह EPS 95 pension के प्रति epfo का छल तो नहीं है, क्योंकि epfo के पास साढ़े पाँच लाख करोड़ रुपए से अधिक का pension फंड होने के बाद भी कहता है कि पेंशनर्स को pension देने के लिए हमारे पास कुछ नहीं है। वह तो अब कहा जा रहा है कि EPS 95 scheme का रिफॉर्म किया जाएगा। इस तथाकथित रिफॉर्म में फिर से समय लगेगा और इसी समय में पता नहीं कितने हमारे सदस्य स्वर्ग सिधार गए। जी हाँ फ्रेंड्स, हम सभी पेंशनर्स तो पहले ही सरकार के निर्देश अनुसार अंशदान कर चुके हैं। आपसे प्रार्थना है कि संसद के इसी आगामी मानसून सत्र में कृपया minimum pension रुपये सात हज़ार पाँच सौ प्लस महंगाई भत्ता मंजूर करवाएं और यदि आवश्यक है तो बजट में प्रावधान किया जाए या इससे कानून पास किया जाए। ये उचित मांग कोश्यारी समिति राज्यसभा पिटीशन 147 की सिफारिश के अनुसार रुपये तीन हज़ार या अधिक तथा उस पर महंगाई भत्ता सात आठ वर्षों से बढ़ी हुई महंगाई को देखते हुए की गई है। और सेकंड, epfo द्वारा जारी अंतरिम एडवाइजरी का दिनांक इकतीस मई 2017 का पत्र वापस लेकर epfo के पत्र दिनांक तेईस तीन दो हज़ार सत्रह के अनुसार उच्च pension प्रदान की जाए। सविनय सादर है कि minimum pension रुपये साढ़े सात हज़ार +da व वास्तविक वेतन पर उच्च pension का विकल्प, ये दोनों मांगे यदि साथ साथ मंजूर की जाती हैं तो उच्च pension का विकल्प चुनने वाले पेंशनर्स की संख्या बढ़ती हुई उम्र, जमा की जाने वाली राशि की उपलब्धता आदि कारणों से नगण्य हो जाती है। जी हाँ फ्रेंड्स, इस उच्च pension के विषय को epfo के कुछ अधिकारियों द्वारा बाल की खाल निकालने जैसा प्रयत्न किया गया है। वह गलत आंकड़ों का प्रस्तुतिकरण करके वरिष्ठों की दिशा भूल कर पेंशनर्स को इस कुचक्र में फंसाया गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, सभी EPS 95 pensioners को तथा उनकी पत्नी पत्नी पति पत्नी और मुफ्त medical सुविधा प्रदान की जाए। यदि स्कीम में प्रावधान नहीं है तो कृपया अब करवाइए। नियम कानून सभी लोक कल्याण के लिए ही होते हैं। जिन सेवानिवृत्ति कर्मचारियों को EPS 95 योजना में शामिल नहीं किया गया है उसका उन्हें उसका सदस्य बनाकर योजना में लाया जाए अथवा पाँच हज़ार रुपये की राशि pension के तौर पर प्रदान की जाए। देश में ऐसे सेवानिवृत्त कर्मचारियों की संख्या बहुत ही कम है। माननीय महोदय, आप हमारे क्षेत्र के लोकप्रिय जनप्रतिनिधि हैं, आप ही हमारे लिए सरकार हैं। अब आपके हाथ में है कि या क्या इन वृद्ध पेंशनर्स को ऐसे में तड़प तड़प कर मरने दिया जाए या फिर इनके साथ न्याय करने सम्मानपूर्वक जीवन जीने का अवसर प्रदान किया जाए। जहाँ फ्रेंड्स, ये भी सादर है कि देश के प्रति माह लगभग पाँच हज़ार से भी ज़्यादा पेंशनर संसार से विदा हो रहे हैं। वह अब कोरोना महामारी के चलते ये दर और भी बढ़ गई है। जी हाँ फ्रेंड्स, कृपया अब और अधिक प्रतीक्षा न करवाएँ, क्योंकि हम सभी पेंशनर्स हमारे संगठन के एनएसी के माध्यम से पिछले पाँच वर्षों से तो संघर्ष कर ही रहे हैं। अब अधिकांश पेंशनर जीवन के अंतिम पड़ाव पर हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, वह उम्र पैंसठ वर्ष या उससे ज़्यादा ही है और व्यक्ति की औसत उम्र सत्तर वर्ष है। उस हिसाब से कम से कम छः वर्ष तो हमें सम्मानपूर्वक जीवन जीने का हक प्रदान किया जाए। हमारे अपने लोकसभा संसदीय क्षेत्र के पेंशनर्स का मानना है कि यदि हमारी उपरोक्त मांगे आगामी संसद सत्र में पूरी नहीं होती है तो हमारे संसदीय सदस्यों और प्रतिदिन मौतें देखना तड़प तड़प कर मरने से अच्छा है कि संसदीय क्षेत्र के सभी पेंशनर्स आमरण अनशन कर सामूहिक बलिदान कर दें और शीघ्र न्याय की प्रतीक्षा में संसदीय क्षेत्र के सभी पेंशनर्स की ओर से सविनय निवेदन। सांसदों, विधायकों, वित्त मंत्री, श्रम मंत्री और प्रधानमंत्री जी को सौंपे जाएंगे ज्ञापन। जी हाँ फ्रेंड्स, EPS 95 pension latest news के अनुसार pension धारकों की मांगों को ध्यान में रखते हुए EPS 95 pensioners बचाओ अभियान के तहत इस प्रपत्र की कॉपी राष्ट्रीय संघर्ष समिति एनएसी के कार्यकर्ता और pension धारकों के माध्यम से श्री माननीय श्री नरेंद्र जी मोदी, प्रधानमंत्री भारत सरकार, रायसीना हिल्स नई दिल्ली, माननीय वित्त मंत्री जी भारत सरकार नई दिल्ली, माननीय श्रम मंत्री जी भारत सरकार नई दिल्ली, सभी माननीय सीबीटी सदस्य माननीय कमांडर अशोक रावत, राष्ट्रीय अध्यक्ष राष्ट्रीय संघर्ष समिति बुल्ढाना महाराष्ट्र को भेजी जाएगी।